प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। हमारे पास एक और ओरिजिनल पेपर कक्षा 11 की राजनीति विज्ञान का पहुंचा है, जो जालोर से पहुंचा है। वार्षिक परीक्षा 2020 21-22 का वार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र है। समय 2 घंटे 45 मिनट, पूर्णांक 80 है। परीक्षार्थियों के लिए सामान्य निर्देश, सभी प्रश्न करने अनिवार्य। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दी गई उत्तर पुस्तिका में लिखिए। प्रत्येक प्रश्न का अंक उसके सामने अंकित है। पेपर को पढ़ना शुरू करें, हल करना शुरू करें। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। घंटे का निशान दबाकर ऑल बटन पर क्लिक करते हुए अन्य साथियों के साथ शेयर कर दीजिएगा। ये पेपर है वो राजनीति विज्ञान के व्याख्याता के द्वारा हल करवाया गया है। हालांकि उन्होंने थोड़ा सा ही समय दिया था, 10-15 मिनट, क्योंकि आजकल बोर्ड की परीक्षाएं की जो कॉपियाँ हैं वो चेक कर रहे हैं और भी परीक्षाएं चल रही हैं, तो उन पर ध्यान है। देखो, भारतीय संविधान में निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार प्रदान नहीं है? शोषण के विरुद्ध अधिकार, समानता का अधिकार, पर्यावरण संरक्षण का अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार। तो आपका उत्तर है स, पर्यावरण संरक्षण का अधिकार। दूसरा, विश्व शांति के मार्ग में आने वाली प्रमुख बाधा है निःशस्त्रीकरण, आतंकवाद, अंतर्राष्ट्रीय कानून या सहयोग। तो ये है आपका आतंकवाद, ब। तीसरा प्रश्न देखो, निम्नलिखित में से जो राष्ट्रवाद का अवगुण है वह है देशभक्ति, लोगों को स्वतंत्रता की प्रेरणा देना, उग्र राष्ट्रवाद या राष्ट्रीय एकता। तो जो उग्र राष्ट्रवाद हो जाता है वो एक अवगुण है। चौथा, भारत में राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है 5 वर्ष, 6 वर्ष, 4 वर्ष, 7 वर्ष। तो 5 वर्ष होता है राष्ट्रपति का कार्यकाल। जाति एवं रंग भेद विरोधी आंदोलन मांग करता है राजनीतिक समानता की, सामाजिक समानता की, राष्ट्रीय समानता की और धार्मिक समानता की। तो वह उत्तर है आपका सामाजिक समानता की मांग करता है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 6 और 7 की तरफ। पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित संविधान संशोधन है 70वां, 71वां, 72वां और 73वां। तो ये 73वां जो संविधान संशोधन है वो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। द उत्तर हो गया। सातवां प्रश्न देखो, राज्य द्वारा मान्य और कानून द्वारा रक्षित अधिकार कहे जाते हैं प्राकृतिक, वैधानिक, नैतिक और परंपरागत। देखो, राज्य द्वारा मान लिए गए हैं और कानून द्वारा रक्षित है, तो वो है आपके वैधानिक अधिकार। कौन से अधिकार है? वैधानिक, यानी ब उत्तर है आपका। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 8 देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गया है। धर्मनिरपेक्षता विरोध करती है, धर्मनिरपेक्षता विरोध करती है किसका? स्वतंत्रता का, समानता का, धार्मिक वर्चस्व का या राज्यसत्ता का? तो सही उत्तर है आपका धार्मिक वर्चस्व का विरोध करती है धर्मनिरपेक्षता। नंबर देखो, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? 26 नवंबर 1949, 26 जनवरी 1950, 15 अगस्त 1947, 26 जनवरी 1949। तो भारत का संविधान है वो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। कब लागू हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। 10वां, नारीवाद के अनुसार स्त्री पुरुष असमानता परिणाम है रंग भेद, पितृसत्ता, जाति भेद, वर्ग भेद। तो देखो, नारीवाद के अनुसार स्त्री पुरुष असमानता है पितृसत्ता का। देखो, रंग भेद तो नस्लीय टिप्पणी होता है, जाति भेद जातिगत होता है, और वर्ग भेद की बात करें ना तो वर्ग भेद कौन सा है? वर्ग भेद वो है कि ये शूद्र है, ये वैश्य है, ये क्षत्रिय है, ये ब्राह्मण है, वो वर्ग भेद हो गया। तो आपका उत्तर ब होगा। कौन सा उत्तर होगा आपका? इस 10वें प्रश्न का उत्तर होगा ब, पितृसत्ता। पितृसत्ता में यहाँ पर पुरुष प्रधान है, तो स्त्री पुरुष असमानता आती है। 11 नंबर प्रश्न देखो, संसद के दो अधिवेशनों के बीच अधिकतम समांतर होता है, तो ये 6 माह है। द उत्तर होगा आपका 6 माह। 12 नंबर प्रश्न, राष्ट्र निर्माण के लिए साझे राजनीतिक आदर्श है। राष्ट्र निर्माण के लिए साझे राजनीतिक आदर्श है लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता, उदारवाद, उपयुक्त सभी। तो आपका उत्तर होगा उपयुक्त सभी, द उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 13 देखिए, राजनीति ने हमें सांप की कुंडली की तरह जकड़ रखा, ये कथन है सुकरात का, महात्मा गांधी का, रूसो का, पंडित नेहरू का। तो ये आपका कथन किसका है? महात्मा गांधी का कथन है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 14 की ओर। प्रश्न नंबर 14 क्या है देखिए, संस्थात्मक व्यवस्था को निम्न में से किस देश में अपनाया गया है? तो पहले ब्रिटेन में था और यहाँ अब भारत के अंदर है संस्थात्मक व्यवस्था। तो ए उत्तर है, न कि अमेरिका, ब्राजील, रूस उत्तर इसका नहीं हो सकता, ए उत्तर है भारत। दूसरा प्रश्न, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। भारतीय संविधान एक दस्तावेज है, तो जीवंत दस्तावेज है। कैसा है? जीवंत दस्तावेज है। भारतीय संविधान एक जीवंत दस्तावेज है। दूसरा, राज्यसभा के 12 सदस्यों को द्वारा मनोनीत किया जाता है, तो ये है राष्ट्रपति। दूसरे में क्या आएगा उत्तर? राष्ट्रपति। क्या आएगा? राष्ट्रपति। राज्यसभा के 12 सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। तो भारतीय संविधान एक जीवित दस्तावेज है, राज्यसभा के 12 सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। तीसरा, शांति की परिभाषा अक्सर की अनुपस्थिति के रूप में की जाती है, तो यहाँ पर है युद्ध। तीसरे के रिक्त स्थान में क्या है? युद्ध। और चौथा, धर्म और राज्य सत्ता के बीच संबंध विच्छेद राज्य सत्ता के लिए जरूरी है। धर्म और राज्य सत्ता के बीच संबंध विच्छेद है वो यानी धर्मनिरपेक्ष राज्य सत्ता के लिए जरूरी है, धर्मनिरपेक्षता।
तो धर्मनिरपेक्ष हो जाएगा यहाँ पर चौथे के अंदर चौथा उत्तर क्या हो जाएगा? धर्मनिरपेक्ष। फिर पांचवा देखो क्या है, भारत में न्यायिक सक्रियता का मुख्य साधन रहा है जनहित याचिका। भारत में न्यायिक सक्रियता का मुख्य साधन क्या रहा है? जनहित याचिका। जनहित याचिका। गांव और जिला स्तर के शासन को स्थानीय शासन कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थानीय शासन कहते हैं। गांव और जिला स्तर के शासन को स्थानीय शासन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 3 की ओर। अति लघुत्मक प्रश्न यानी छोटे प्रश्न है। यहाँ पर इस पेपर के अंदर सत्य और असत्य वाले प्रश्न नहीं है। निम्न प्रश्नों के उत्तर एक शब्द अथवा एक पंक्ति में दीजिए। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा किसने कहा है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा है। किसने कहा है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। दूसरा, भारत में सरकार का वास्तविक प्रधान कौन होता है? भारत में सरकार का वास्तविक प्रधान प्रधानमंत्री होता है। भारत में सरकार का वास्तविक प्रधान प्रधानमंत्री होता है। राष्ट्रपति तो नाममात्र का होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखो, प्रश्न नंबर 3, किन्हीं एक प्राकृतिक अधिकार का नाम लिखिए। किन्हीं एक प्राकृतिक अधिकार का यानी जीवन जीने का अधिकार। जीवन जीने का अधिकार क्या होता है आपका? प्राकृतिक अधिकार होता है। चौथा, समाजवादी राज्यों में समानता के किस रूप पर विशेष बल दिया जाता है? यानी समाजवादी राज्यों में समानता के सम्मान भाव वाले, यानी यूं कह सकते हैं अपने कि अमीरों से पैसे लेकर गरीबों के बीच में बांट दिया जाए, यानी सभी को सम्मान भाव से रखा जाए, वो समाजवादी है। पांचवा, अस्पृश्यता या छुआछूत का अंत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंदर है? तो वो है आपका अनुच्छेद 17। कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 17 है। छठा, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन विधि का वर्णन किया गया है? तो 368 में किया गया है। संविधान के अनुच्छेद 368 में, यानी अनुच्छेद 368 के अंदर वर्णन किया गया है संविधान संशोधन का। सातवां, भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? भारत का सर्वोच्च न्यायालय है वो दिल्ली के अंदर स्थित है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय दिल्ली में स्थित है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। उसके बाद आठवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न क्या है? भारतीय संसद के दोनों सदनों के नाम लिखो। तो भारत के दो सदन है, स्थायी सदन और अस्थायी सदन, या उसके उच्च सदन और निम्न सदन। तो एक तो हो गया आपका राज्यसभा और दूसरा क्या हो गया? लोकसभा। एक हो गया राज्यसभा और दूसरा हो गया आपका लोकसभा। राज्यसभा और लोकसभा दो भारतीय संसद के सदन है। प्रश्न नंबर 9 देखिए, वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो भारतीय नागरिकों को 6 मौलिक अधिकार प्राप्त है। पहले 7 थे, लेकिन संपत्ति के अधिकार को निकाल दिया गया है। पहले विद्यार्थी डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group, Facebook page, Instagram, Twitter, Telegram channel का लिंक दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप हमारी सोशल साइट से जुड़ सकते हैं। अगला देखो 10वां, राजनीति का सकारात्मक रूप क्या है? राजनीति का सकारात्मक रूप क्या है?
तो राजनीति का सकारात्मक रूप यही है, सामाजिक विकास यूं कह सकते हैं। जैसे मान लो कि पूरे राज्य का सम्मान भाव से विकास होता है, वही राजनीतिक सकारात्मक होता है। किसी से वैर विरोध का भाव नहीं होता है, न्यायिक प्रक्रिया चलती रहती है। 11वां, संविधान का कौन सा संशोधन शहरी स्थानीय शासन से संबंधित है? तो ये है संविधान का 74वां संविधान संशोधन, यानी 74वां संविधान संशोधन है वो शहरी स्थानीय शासन से संबंधित है। और 12 नंबर, मत देने और प्रतिनिधि चुनने का अधिकार किन अधिकारों के अंतर्गत आता है? ये हमारा राजनीतिक अधिकार है। कैसा अधिकार है हमारा? ये हमारा राजनीतिक अधिकार है। तो आप ऐसे लिखोगे, मत देने और प्रतिनिधि चुनने का अधिकार है वो राजनीतिक अधिकारों के अंतर्गत आता है। ये हो गए। तो ये 32 क्वेश्चन थे छोटे, क्योंकि 40% प्रश्न है वो शिक्षा विभाग के अनुकूल ये कहा हुआ कि छोटे आने चाहिए। उसके बाद बड़े प्रश्न खंड ब है, 50 शब्दों में उत्तर देना है आपको, 4-5 लाइनों में। शांति के मार्ग में आने वाली दो बाधाएं लिखिए। शांति के मार्ग में आने वाली दो बाधाएं लिखिए। तो एक तो हो गया आपका शस्त्रीकरण और एक हो गया आतंकवाद, ठीक है ना। युद्ध भी आ सकता है, शस्त्रीकरण भी हो सकता है, आतंकवाद तो आप आतंकवाद के बारे में डिटेल से डाल सकते हैं, दो चार आतंकवादी संगठनों के नाम डाल सकते हैं। शस्त्रीकरण की बात करें तो लोग अधिक से अधिक हथियार बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे परमाणु हथियार है, अणु हथियार है, या कोई जेट विमान है, बहुत सारे हथियार आ रहे हैं, तो ये शस्त्रीकरण हो गया। राष्ट्रवाद के किन्हीं चार प्रतीकों के नाम लिखिए। राष्ट्रवाद के किन्हीं चार प्रतीकों के नाम लिखिए। चार प्रतीक, एक तो राष्ट्र चिन्ह होता है जैसे हमारा सत्यमेव जयते हैं, एक राष्ट्रगीत होता है जैसे वंदे मातरम है, एक राष्ट्रीय गान होता है जैसे जनगण मन है, एक जैसे राष्ट्रीय पक्षी है मोर है। ये बहुत सारे राष्ट्रवाद के प्रतीक ही होते हैं। ये सारे के सारे क्या है, राष्ट्रवाद के प्रतीक होते हैं। राष्ट्रीय ध्वज है वो भी राष्ट्रवाद का प्रतीक होता है। आगे देखो प्रश्न नंबर 6, जनहित याचिका क्या है? जनहित याचिका क्या है? तो जनहित याचिका यही है कि जैसे मान लो कोई मामला उठ रहा है, कोई गवर्नमेंट का निर्णय लिया हुआ है या कोई व्यक्तिगत निर्णय लिया हुआ है, उसके खिलाफ जाकर हाईकोर्ट में जो अर्जी दी जाती है उसी को जनहित याचिका कहा गया है। पंचायती राज व्यवस्था की त्रिस्तरीय बनावट क्या है? देखो सातवां प्रश्न क्या पूछा गया, बड़ा शानदार प्रश्न है कि पंचायती राज व्यवस्था की त्रिस्तरीय बनावट क्या है। तो एक तो हो गई यहाँ पर पंचायत, त्रिस्तरीय में एक स्तर हो गया नीचे नीचे का पंचायत, फिर ऊपर वाला हो गया पंचायत समिति, बीच वाला क्या हो गया पंचायत समिति, और 3 नंबर वाला क्या हो गया जिला परिषद, क्या हो गया जिला परिषद हो गया।
ठीक है, पंचायत का मुखिया कौन होता है? सरपंच। पंचायत समिति का मुखिया कौन होता है? प्रधान। और जिला परिषद का मुख्य कौन होता है? जिला प्रमुख। यानी पंचायत का सरपंच, पंचायत समिति का प्रधान और जिला परिषद का कौन हो गया? जिला प्रमुख होता है। तो ये त्रिस्तरीय है, ठीक है ना, ये तीन स्तरीय पंचायती राज सिस्टम है। आगे देखो, आगे क्या कहा गया है, लचीले संविधान से क्या आशय है? लचीला संविधान उसे कहा गया है जिस संविधान में आसानी से संविधान संशोधन किया जा सकता है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं आती हो। जैसे कठोर संविधान के अंदर संविधान संशोधन करते हैं तो 2/3 बहुमत की आवश्यकता होती है। यहाँ पर जैसे यानी अपने कह सकते हैं बहुमत की ही आवश्यकता होती है। लचीले संविधान में बहुमत की आवश्यकता होती है और कठोर में 2/3 बहुमत की और आधे से अधिक राज्यों की सहमति होती है। अंतर्धार्मिक वर्चस्व से क्या आशय है? तो ये धार्मिक, अंतर्धार्मिक यानी एक दूसरे धर्म के ऊपर जो टिप्पणियां हैं उनका वर्चस्व है, वो कहता है वो धर्म है, वो धर्म है, वो टिप्पणियां है। द्वितीय विश्व युद्ध का अंत किस घटना के साथ हुआ था? हिरोशिमा और नागासाकी के अंदर 6 और 8 अगस्त 1945 को जो परमाणु बम गिराए गए थे उसके आधार उसी घटना के साथ द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया था। 11वां, धर्मनिरपेक्ष राज्य किसे कहा जाता है? धर्मनिरपेक्ष राज्य उसे कहा जाता है जहां पर किसी एक धर्म का वर्चस्व नहीं होता है। राज्य धर्म से इस मामले में काफ़ी दूरी बनाए रखता है, परंतु किसी भी धर्म, धार्मिक एक धर्म दूसरे धर्म से लड़ झगड़ रहा हो, टिप्पणियां कर रहा हो, तो राज्य बीच में आ सकता है, उसे कहते हैं धर्मनिरपेक्ष राज्य। ऐसे दो विषयों का उल्लेख कीजिए जिसमें संसद सामान्य कानून बनाकर संशोधन कर सकती है। ऐसे दो विषयों का उल्लेख कीजिए जिसमें संसद सामान्य कानून बनाकर संशोधन कर सकती है, जैसे शिक्षा का क्षेत्र का हो या कृषि के क्षेत्र का हो, जिसमें सामान्य कानून बनाकर संशोधन किया जा सकता है। आगे देखो 13 नंबर, पंचायती राज के किन्हीं दो प्रमुख उद्देश्यों का उल्लेख कीजिए। पंचायती राज का प्रमुख उद्देश्य एक तो हो गया ग्रामीण क्षेत्रों का विकास, ग्रामीण क्षेत्रों का विकास हो गया, और दूसरा जो ग्रामीण शासन है उसको बड़े शासन को जोड़ने का कार्य हो गया। प्रश्न नंबर 14, भारतीय संविधान में संशोधन करने के कितने तरीके अपनाए गए हैं? तो भारतीय संविधान में संशोधन करने के 3 तरीके अपनाए गए हैं। एक तरीका तो सामान्य बहुमत से होता है, दूसरा 2/3 बहुमत से होता है, और तीसरा तरीका वो है 2/3 बहुमत और आधे राज्यों से अधिक राज्यों का बहुमत होता है। 3 तरीके हैं, हालांकि मुख्य दो ही तरीके हैं, बाकी अपने गुरुजी से पूछ लेना, अपनी पुस्तक में देख लेना भाई।
मुझे तो जो राजनीति विज्ञान के व्याख्याता ने 5-10 मिनट में जो समझाया था उसके अनुकूल मैं आपको बता रहा हूँ। 11वीं अनुसूची में कितने विषय रखे गए हैं, किन्हीं 3 विषयों के नाम लिखो। तो 11वीं अनुसूची में जो विषय लिखे गए उनके आपको नाम लिखने हैं, देखकर मेरे ध्यान में नहीं है। आगे बढ़ते हैं प्यारे विद्यार्थियों, प्रश्न नंबर 16, हमें संविधान की क्यों आवश्यकता है स्पष्ट कीजिए, अथवा संविधान क्या है, भारत की संविधान सभा के स्वरूप पर प्रकाश डालिए। तो ये बड़ा आसान सा प्रश्न है। संविधान यानी किसी भी देश के शासन को चलाने के लिए, किसी भी देश के शासन को चलाने के लिए लिखित या अलिखित कोई भी एक प्रारूप होता है, उसी को संविधान कहते हैं। और भारत की संविधान सभा आपको पता ही है, जिसका अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद स्वामी थे। प्रारूप समिति के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बहुत सारे सदस्यों ने मिलकर संविधान सभा बनाई और उसके बाद संविधान बनाया गया। देखो 17 नंबर, संरचनात्मक हिंसा के किन्हीं 3 रूपों की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए, अथवा क्या हिंसा कभी शांति को प्रोत्साहित कर सकती है, स्पष्ट कीजिए। 18 नंबर, स्वतंत्रता की नकारात्मक और सकारात्मक उदाहरण में कोई 3 अंतर लिखिए, अथवा स्वतंत्रता के मार्ग में आने वाले बाधक तत्वों को लिखिए। खंड द निबंधात्मक प्रश्न है, उत्तर शब्द सीमा लगभग 250 शब्द है। राष्ट्रवाद के प्रमुख तत्वों को स्पष्ट कीजिए, अथवा राष्ट्रवाद के लिए एक समान भाषा या जातीय परंपरा जैसी सांस्कृतिक पहचान का आधार लोकतांत्रिक मूल्यों के लिए खतरा क्यों हो सकता है, स्पष्ट कीजिए। 20वां, उच्चतम न्यायालय के क्षेत्राधिकारों का वर्णन कीजिए, अथवा भारत की न्यायपालिका की संरचना पर एक लेख लिखिए। 21 नंबर, भारतीय धर्मनिरपेक्षता की आलोचना किन आधारों पर की जाती है, विवेचना कीजिए, या फिर धर्मनिरपेक्षता के भारतीय मॉडल को समझाइए। तो आप ये कर सकते हैं। और अंत में जो ये चीज़ आ जाती है वो आपको बताती है कि आपका पेपर क्या हो गया है, यहाँ पर एंड हो गया है। आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये पेपर है वो जालोर ज़िले से आया है। कहाँ से आया है? जालोर ज़िले का ओरिजिनल पेपर है। जालोर ज़िले से किसी विद्यार्थी ने, किसी अभ्यर्थी ने ये पेपर मेरे को भेजा है और मैं किसी राजनीति विज्ञान के अध्यापक के द्वारा, राजनीति विज्ञान के प्राध्यापक के द्वारा इस पेपर को हल करवा के थोड़ा बहुत अपलोड कर रहा हूँ। यदि फिर भी ये वीडियो आपको पसंद आ जाए तो आप लाइक कर दीजिए वीडियो को, और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। बड़ी कठिनाई के साथ ये पेपर गर्मी के अंदर में गया था हल करवाने के लिए। और अगर ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हो तो आप घंटे का निशान दबाकर ऑल बटन पर क्लिक कर दीजिए, और इस पेपर की PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है। प्यारे विद्यार्थियों, यदि आपके पास भी कोई पेपर है राजनीति विज्ञान, इतिहास, हिंदी, हिंदी साहित्य का, अंग्रेजी का, तो वो आप मेरे को भेज सकते हो। अगर मुझे कोई अध्यापक मिल जाता है हल करने वाला तो मैं पेपर को हल करके चैनल पर अपलोड कर दूंगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपके कितने सही है और कितने गलत हैं।
प्यारे विद्यार्थियों, आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत आभार। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। हम आपको एक नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
तो।